हेलो जी, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका अपने चैनल पे। तो जी ये ब्लॉग जो है अहोई अष्टमी का है, बहुत ही अच्छा ब्लॉग है। तो अभी हमारा घर का सारा काम मैंने कर लिया था और उसके बाद हमारे ये जो मटके होते हैं ये ताज़ी पानी से भरे जाते हैं, जो कमोई जिसको बोलते हैं, तो ये हम भर रहे थे। मैं पूजा करने से पहले इनको भरवा रही थी कि लाइट चली जाएगी इसलिए।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका अपने चैनल पे। तो अभी है आज फिर से एक और फास्ट है और अभी मैं जस्ट रेडी हो रही हूँ। आज करने वाली हूँ मैं ग्रीन मेकअप, तो उसका लुक मैं आप सबके साथ में शेयर करूँगी। तो अभी हल्के फुल्का जो भी साड़ी वूड़ी मैंने पहन लिया, मॉइस्चराइज़र लगा लिया है और अभी ये नेल पेंट लगा लिया है। तो ज़्यादा बातें नहीं करते हैं और चलिए अपना <laughs> व्लॉग स्टार्ट करते हैं और मेकअप आप सबको दिखाती हूँ कि ग्रीन मेकअप मैं किस तरीके से करती हूँ ना। तो चलिए चलते हैं।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मेकअप स्टार्ट करने से पहले मेरे बाल जो थे वो बिखरे हुए थे, मैंने खोल रखे थे क्योंकि वॉश किए थे। तो जब भी हम कभी फास्ट वगैरह करते हैं तो हेयर वॉश ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि हम प्याज वगैरह खा लेते हैं तो इस वजह से फास्ट लगता नहीं है।
सबसे पहले अप्लाई करेंगे बीबी क्रीम का फाउंडेशन।
तो मैं यहाँ पे आपको बता रही थी कि सबसे पहले हम लोग अप्लाई करेंगे जो बीबी क्रीम है, और ये क्रीम मुझे इतनी अच्छी लगी सच बताऊँ तो। तो ये है ना बिल्कुल भी ओड नहीं लगता, ऐसे नहीं लगता कि हमने फेस पे फाउंडेशन लगाया है। एकदम आपका जो स्किन रहती है ना नेचुरली सेम वही ग्लो आता है इसमें, और ये काफ़ी अच्छी लगी मुझे। और मैं हमेशा हाथ से अप्लाई करती हूँ, तो आपको हाथ से ही अप्लाई करके दिखाती हूँ। और अगर आपके फेस पे टैनिंग होगी या कोई भी डेड स्किन होगी तो वो भी इससे रिमूव हो जाती है। तो आप लोग ट्राई ज़रूर करके देखिएगा, काफ़ी अच्छी है और बजट के आपके बजट में ही रहेगी। तो यहाँ पे मैंने फाउंडेशन को अप्लाई कर लिया था और उसके बाद मैं इसको टैप टैप करके अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फिर मैं ऐसे जैसे स्किन को तेज़ तेज़ हाथ से मसलते वो नहीं करती हूँ। तो ये सेम बीबी क्रीम का ही कॉम्पैक्ट है। तो जब मैंने फाउंडेशन अप्लाई कर लिया उसके बाद में मैं लगा रही हूँ यहाँ पे कॉम्पैक्ट। तो मैंने ओरिजिनल वॉइस मैंने इसकी इसलिए म्यूट कर दी क्योंकि वैसे तो मैं ओरिजिनल वॉइस में ही बनाने का सोच रही थी, तो फ़िलहाल मैंने म्यूट इसलिए की क्योंकि बैक वॉइस बहुत ज़्यादा थी, जो हमारे घर में इधर उधर चिल्लाते रहते हैं, ज़ोर ज़ोर से बोलते रहते हैं, तो वो सारी वॉइस थी। तो यहाँ पे मैंने फाउंडेशन और कॉम्पैक्ट अप्लाई कर लिया, सिर्फ इतना ही लगाने वाली हूँ। और उसके बाद में मैं लगा रही हूँ सिंदूर, सिंदूर लगाऊंगी, लिपस्टिक लगाऊंगी, फिर मैं करूँगी आई मेकअप। इसके बिना मतलब जब तक मैं कुछ भी कर लूँ, जब तक सिंदूर और लिपस्टिक या फिर बिंदी ना लगा लूँ ना, मेरे फेस पे ग्लो नहीं आता। मेरे क्या हर हाउस हाउस वाइफ बोल रही हूँ, हर लेडीज़ का जो आ, सुहागन है जितनी भी, उन सब का यही हाल रहता है, मतलब बिल्कुल भी इसके बिना फेस खिलता नहीं है। तो यहाँ पे ना वैसे मैं लगा तो ये ग्रीन रही थी, लेकिन आपको कैमरे में थोड़ा सिल्वर सा लग रहा होगा। और ब्रश मैंने आपको पहले बताया कि मेरे पास नहीं है, तो जैसे भी है वो हल्का फुल्का मेकअप जो है मैं फिंगर से ही अप्लाई कर लेती हूँ। तो इसमें ना ये ग्रीन मेकअप मैंने किया था और बहुत ज़्यादा डार्क वाला ग्रीन नहीं किया, हल्का हल्का वाला किया था।
क्योंकि ये साड़ी जो थी पैरेट कलर में है और आप लोग देख भी सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक आंख पे अप्लाई कर लिया था और सेकंड पे करना अप्लाई बाकी था। तो अभी देखिए आई मेकअप जो है मेरा हो गया है। तो चूड़ी पहनना, बिंदी लगाना और बाल बनाना रह गया। तो मैं आपको यही बता रही थी कि यहाँ पे मेरा इतना मेकअप रह गया। तो अभी मैंने अप्लाई कर ली है बिंदी। तो देखिए बिंदी लगने के बाद फेस पे एक अलग ही रौनक आ जाती है। तो अभी मैं लगा लूँगी अपना जो इसको बोलते हैं मस्कारा। आई आईलाइनर मैं नहीं लगाती क्योंकि मुझे लगाना नहीं आता और मैं इसी से काजल भी बना लेती हूँ। और आई के ऊपर जो शेड आता है ना, जैसे लाइनर लगाते हैं तो मैं इसी से कर लेती हूँ। मुझे टाइम लगता है तो वो मैं आपको किसी दिन स्पेशली आई मेकअप जब होगा तो मैं करके दिखाऊंगी। मैं सोचती हूँ कि कई बार आ, आप लोगों के साथ में मेकअप ट्यूटोरियल वीडियो शेयर करूँ, लेकिन नहीं कर पाती हूँ क्योंकि उतना टाइम नहीं मिल पाता और पता नहीं चलेगा नहीं चलेगा, मैं ये सोचती हूँ। तो यहाँ पे मेरा मेकअप जो है वो हो चुका है और यक्षु बोला मम्मा ये वाले इयरिंग्स पहनने हैं। तो ये मेरे कान में बहुत ज़्यादा दर्द कर रहे थे, लेकिन बच्चे की ख्वाहिश के लिए इतना तो करना बनता है। तो यहाँ पे मैं अभी जो चूड़ियाँ थी इनका सेट बना के चूड़ी एक एक करके अपने हाथों में डाल लूँगी। और हम ये सब मतलब डेली में तो नहीं पहन पाते क्योंकि ख़राब हो जाती हैं और उस तरीके से पहनो। और ये ना वेलवेट की चूड़ी जो न्यू डिज़ाइन आई जब घर में काम वगैरह करते हैं तो ख़राब हो जाती है। तो यहाँ पे मेरा मेकअप जो था कंप्लीट हो गया, मैंने साड़ी वेयर कर ली और उसके बाद में आ गई यहाँ पे पूजा करने के लिए। तो पूजा करने से पहले हम लोग बनाते हैं जो इसका क्या बोलते हैं, चाक बनाते हैं। तो चाक बनाती थी, चाक बनाने के बाद हम लोग इसमें बनाते हैं ओम। तो यक्षु इधर साइड में आ गया, तो इधर आपको इतना क्लियर नहीं दिख रहा हो तो मैंने इसको बोला बेटा इधर बैठ जाओ। और यहाँ पे देखिए मैंने कितने अच्छे तरीके से चाक बना दिया। बहुत लोग इसको फूल से सजाते हैं, लेकिन मेरे पास अभी वो सब नहीं था तो मैंने ऐसे बना दिया। और उसके बाद में मैं ये होई के जो कलश होते हैं इनको धर दूँगी। उसके बाद में हम लोग दोनों सास बहू कथा सुनेंगे। मेरे सास सब जगह कथा सुन क्या सुना कर आती हैं। फिर उसके बाद में तीन चार बजे तक वो घर पे आ पाती है, जब तक मेरा नहाना धोना काम मेरा ख़त्म हो पाता है। और उसके बाद मैं अपने जो पूजा पाठ होते हैं वो मैं करती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं अभी ये इन सब पे कलश पे भी रोली धागा बांधूंगी। और उसके बाद में मैंने यहाँ पे लगाया कैलेंडर। कैलेंडर मेरा जो हमारा लास्ट कैलेंडर था ना, वो हमारे घर में जब आग लगी थी तब हमारा कैलेंडर जो है ख़राब हो गया था, तो इसीलिए ये दीवार में लगाने वाला ले लिया। लेकिन वैसे हमारे पास वो था जो उस पर चौकी पे रख के करते हैं ना, तो वो हमें गांव में मिला नहीं, तो फिर हमने कहा आज फ़िलहाल के लिए हम यही इस्तेमाल कर लेते हैं, नेक्स्ट टाइम जब होगा तो अच्छे से तैयारी कर लेंगे होई माता की। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारा कैलेंडर लगा लिया है। तो अभी मैं सजा रही हूँ आरती की थाली, जोत की थाली। तो यहाँ पे इसमें भी जैसे दो कलश बिठा रखे हैं, मम्मी का भी है और एक मेरा है। तो एक से मैं जल चढ़ाऊँगी, एक से मम्मी जल चढ़ाएंगे। कहानी सुनने के बाद हम लोग सूरज को जल देते हैं। फिर रात में जो रहता है वो तारों को देखकर हम लोग व्रत खोलते हैं। तो यहाँ पे ये सारा कंप्लीट हो गया है। तो अभी मैं इस पर सा, सातवीं बना देंगे, कलश पे भी बनते हैं सातवीं, और जिससे हम जल चढ़ाते हैं उस पर भी बनाते हैं। तो जितनों को जो नहीं आता तो यहाँ पे जो फ्रूट्स वगैरह हम जो इस पे रखते हैं, जैसे चार रख लो, पाँच रख लो, जितने आपको श्रद्धा के अकॉर्डिंग हम रखते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार चार तो आ, क्या बोलते हैं सिंगाड़े रखे थे और एक केला, तो पाँच हो गए थे, है ना। और उसके बाद जो हम लोग अपनी सास को देते हैं तो वो कपड़ा, चाहे आप सूट दो दो, वाल धर दो, कुछ भी धर दो जो आपको अच्छा लगे, उसके जो अपनी जैसे बजट में रहता है वही हिसाब से। तो मैंने मेरी मम्मी के लिए रखी थी ये चुन्नी और मम्मी ने अपनी सास के लिए सूट रखा था। और कुछ पैसे जो आपको अच्छा लगता है वो दे सकते हैं। और यहाँ पे हम लोग सुन रहे हैं कहानी, तो जोत मैंने लगा दी थी और उसके बाद में हमने कहानी सुनने बैठे थे, तो दादी हमें कहानी सुना रही थी। तो कहानी हमारी हो गई थी। उसके बाद फिर मैंने इनको खड़ा किया, क्योंकि आ, मैंने जैसे आपको बहुत बार बताया कि दादी को दिखाई नहीं देता, तो उठना बैठना सब लोग खुद हम लोगों को करवाना पड़ता है। तो कथा सुनने के बाद अब हम आ गए हैं बाहर। यहाँ पे मैंने अपने कैमरा मैन को दिया था कि भाई आज मेरा वीडियो बना दो, लेकिन इतना बेकार बनाया गया मुझे पता नहीं था। आप लोग कहते हो ना जीजू से वीडियो शूट करवाया, तो जीजू ने इतना अच्छा वीडियो शूट किया था, आपको दी देख लो। तो यहाँ पर जल चढ़ा दिया था और उसके बाद फिर मैं मम्मी को बोल रही थी कि ये आप ले लो और ये मैं दादी को दे दूँगी। तो यहाँ पे बड़ों का आशीर्वाद ले लिया है और उसके बाद मैं हमेशा की तरह आ गई हूँ चाय बनाने के लिए, क्योंकि फास्ट पूरे दिन रहता है, इसमें भी पानी नहीं पीते हैं। तो निर्जला व्रत इसको भी करते हैं, बच्चों के लिए होता है ये व्रत, जिसके बेटे होते हैं। वैसे तो आजकल बेटा बेटी एक समान है, लेकिन ये व्रत जो होता है स्पेशली बच्चों के लिए किया जाता है। तो मेरा बेटा है तो इसलिए फिर मैं भी ये फास्ट करती हूँ। तो आ, मैं ये सबके लिए कामना करती हूँ कि हर माँ को ये सौभाग्य मिले कि वो अपने बच्चों के लिए व्रत कर सके, हर माँ का जो गोदी खुशियों से भरी रहे, है ना। तो यहाँ पे मेरा जो लास्ट ब्लॉग गया था करवा चौथ का, आपने आप लोगों ने उसको बहुत प्यार दिया था। मेरा कभी भी करवा चौथ लोग या फिर मैंने इस तरीके की पूजा पाठ की कभी वीडियो मैंने शेयर की तो सौ दो सौ व्यू मेरे कभी नहीं आए थे। तो पहली बार आप लोगों ने इतना सारा सपोर्ट किया उस वीडियो को। इस वीडियो को भी उतना ही प्यार दीजिएगा, उतना ही मान सम्मान दीजिएगा। कुछ न्यू हरियाणवी कल्चर जैसे हमारे यहाँ होता है वही सब मैं आप सबके साथ में शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने चाय बना ली थी सबकी और दादी थोड़े मीठी लेती हैं तो इसीलिए फिर तो अब देखिए मैं आप सबके साथ में शेयर कर रही हूँ अपना फाइनल लुक। तो मैं इस तरीके से तैयार हुई थी और मम्मी ने कथा सुनाने के बाद आने के बाद ये सारे जो बेड पे आप लोग देख रहे होगे इतने सारे सूट ला के रख दिए हैं कि देख लो तुमको कौन सा पसंद आ रहा। तो यहाँ पे मैं देखो ये मेरे हस्बैंड चाय पी रहे हैं लेट कर। तो अभी टाइम हो गया है शाम का छः पाँच बजे का टाइम होगा। तो जब मैं खाना बनाने लगी थी तारे तो जल्दी निकल आए, चंद्रमा <laughs> तरसाता है लेकिन तारे जो हैं जल्दी निकल आते हैं। तो जब तक यहाँ पे मैं भोग लगाने के लिए बना रही हूँ खीर वगैरह और सिंपल खाना बनाऊँगी, जैसे इसमें हम बिना प्याज का खाना बनाते हैं। तो मैंने बनाई आलू और गाजर कट करके रखे थे, तो टमाटर में मैं छौंका लगा दूँगी और यहाँ पे मैं तैयारी कर रही हूँ। और ये वाला जूड़ा आप लोगों को कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट करके बताइएगा। वो वाला जूड़ा तो उतना अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन ये मुझे बहुत अच्छा लगा था। इसमें मैंने हल्का सा साइड पफ लिया था और उसके बाद बन बना के ना फिर इसको फैला दिया था, तो काफ़ी अच्छा लुक आ रहा था इसका। अब कैमरे में भी पता नहीं आप लोगों को उतना क्लियर दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा था देखने में। तो वैसे भी बहुत सारी रिक्वेस्ट आती है, इसने साड़ी में ब्लॉग बनाया करो, साड़ी में ब्लॉग बनाया करो। मुझसे ना साड़ी में काम होता नहीं, इसलिए मैं नहीं बनाती हूँ, लेकिन आज मौका था तो मैंने कहा चलो कि ना थोड़ा और सूट कुछ ना कुछ सूट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सब्ज़ी छौंक दी है, टमाटर डाले थे और ज़ीरा और हरी मिर्च डाल के छौंका लगाया था। और प्याज नहीं डाली थी क्योंकि सब्ज़ी में प्याज नहीं डलती है, हम लोग होई को जो चढ़ाते हैं ना तो उसमें भोग में, तो इसीलिए फिर नहीं डाला। तो वो तो बहुत हाँ, थोड़ा सा पानी सूखी सूखी बनाई थी। और हम ही तीन लोग थे, मम्मी मैं और दादी, यक्सु यक्सु पापा और बाबा तो चले जाते हैं ड्यूटी। और तो यहाँ पे फिर ये चाय पानी की जो हम लोगों ने चाय ली थी फास्ट के बाद, वो बर्तन थे तो मैं इनको धो लेते हैं। और देखो साड़ी में मैं कितनी दूर खड़े होकर बर्तन वॉश कर रही हूँ, क्योंकि डर भी लगता है ना कि साड़ी ख़राब ना हो जाए, छींटे ना पड़ जाए। जो करते रहते हैं उनको तो हैबिट होती है। तो यहाँ पे मैंने जो खाने का तैयारी की, जब तक जो है साढ़े छः बजे तक जो है चाँद तारे निकल आए थे। तो यहाँ पे मैं जल चढ़ा रही थी, तो एक से बोला मम्मा यहाँ से कैमरे में नहीं दिख रही हो, मम्मा यहाँ से नहीं दिख रही हो। तो वो मुझे इधर उधर घुमाए जा रहा था, मैं यहाँ से जल चढ़ाने लगी तो बोलता मम्मी नहीं दिख रही हो। तो फिर मैं आगे हो गई थोड़ा सा, फिर मैंने बोला यहाँ पे खड़े होकर दिखूँगी दिखूँगी मैं यहीं से जल चढ़ा देती हूँ। तो यहाँ पे जो मैंने ये सर पे जो ले रखी है ना, जब हमारे घर में कथा थी तो ये स्टॉल मुझे उड़ाया गया था, तो मम्मी ने बोला ये वाला ओढ़ के जल चढ़ा देना क्योंकि ये बच्चे के नाम का था, तो इसलिए फिर मैंने ओढ़ के जल चढ़ाया। और अब मैं फिर से आ गई हूँ किचन में, मैं आटा लगाऊंगी। आटा लगाया नहीं था क्योंकि चांद तारे निकल आए थे, चांद चांद बोले जा रही बार बार, तारे निकल आए थे ना, तो तारों को देख के जल चढ़ाना था। फिर उसके बाद रोटी बना के ना जिमा देनी थी, जो हमने होई कैलेंडर लगाया था, होई माता को जिमाना था। और उसके बाद में फिर हम लोग अपना व्रत तोड़ेंगे। तो यहाँ पे मैं खीर भी देखो बन रही है, साथ साथ में खीर भी मैं चलाते जा रही हूँ। तो मैंने खीर चावल की नहीं बनाई थी, मक्के की खीर बनाई थी जो जल्दी बन जाती है <laughs> क्योंकि आ, आपको पता है फास्ट में ना चाहे आप कितना भी वो एक्टिव रहो, लेकिन एक अजीब अलग ही थकान हो जाती है शाम होते होते। एक तो सारा दिन हम लोग खाली पेट रहते हैं और फिर घर का इतना सारा काम हो जाता है। मुझे तो बहुत ज़्यादा काम हो जाता है, घर का सारा काम होती है, कपड़े वपड़े सबके धोना, फिर और भी सारे काम करना, तो इसमें बहुत ज़्यादा मुझे तो थकान हो जाती है, किसी को हो ना। और मुझे ना, मैं जब भी फास्ट करती हूँ मेरा सर बहुत तेज़ दर्द होने लगता है।
आ, मैं भूख, प्यास और भूख से मुझे उतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जब मैं काम ज़्यादा करती हूँ ना, खाली पेट रहती हूँ, तब मेरे साथ ऐसा होता है। तो यहाँ पे मैंने रोटियाँ बना ली हैं और उसके बाद में मैं आ गई हूँ। मम्मी ने भोग लगा दिया था और मेरा रहता था क्योंकि मैं खाना बना रही थी। और ये जो भोग की थाली रहती है ना, ये हमें अपनी सास को देनी होती है। जैसे आप चाहें तो ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन रुपये रख कर ना भोग लगाते हैं। जैसे जैसे कुछ लोग पूड़ी और हलवा बनाते हैं, जैसा आप खाते हैं उस तरीके से आप भोग लगाइए। हम लोग जो खाते हैं मैंने उसी का भोग लगाया था। तो यहाँ पे मैंने यक्षु को, मैंने व्रत तोड़ लिया था मीठा खा के, और फिर यक्षु बोला मम्मा मुझे खीर खानी है, तो मैं उसको दे दी थी। और ये नहीं मान रहा था, बोला मम्मा तुम खाओ, तो मुझे अपने हाथ से खिला रहा था। तो यहाँ पे मैंने अपना खाना खा लिया है। खाना खाने के बाद जो है यक्षु को भी खिला रही हूँ, मैं भी खा रही हूँ, साथ साथ में दोनों माँ बेटे खा लेंगे। बच्चे का क्या ही झूठा होता है, बच्चे भी कहते हैं भगवान का रूप होते हैं, तो इनका क्या झूठा माना जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैं सूट वगैरह जो मम्मी ले आई थी वो सारा मैं सही से धर रही हूँ, मतलब इकट्ठा कर रही हूँ। तो इसके बाद जो नेक्स्ट ब्लॉग आएगा उसमें आप लोग देखेंगे ये मैं इसमें से मैंने कौन सा सूट पसंद किया है, कौन सा मैंने लिया है, वो मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में दिखाऊंगी। तो ये देखो यहाँ पे मैं अपने कपड़े वगैरह मैंने चेंज कर ली थी क्योंकि साड़ी बहुत ज़्यादा हैवी लग रही थी और संभाली नहीं जा रही थी। तो बाकी के जो नाइट के काम थे वो भी करने थे। और यहाँ पे देखो जो लुक रहता है ना एकदम सिंपल वाला, वो देखने में अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं चूड़ियाँ निकालूंगी तो वो मैं चेंज कर रही थी कि कौन सी चूड़ी मैं पहनूँ, क्योंकि मेरे कड़े सारे जो हैं वो ख़राब हो गए। तो मैं यहाँ पे एक सौ सोया हुआ था वो उठ गया था, तो इसको मैंने गोदी में ले लिया है। और उसके बाद में मैं अपनी चूड़ियाँ निकाल लूँगी और इसी के साथ साथ आज का वीडियो का भी एंड करूँगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर देना।